नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल VIVEK RANA STOCKS में दिल से। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों टाइटल से आपको समझ आ गया होगा कि मैं बात कर रहा हूँ 25 वाला शेयर आपको मिल रहा है 9 रुपये में, राइट। तो ये सिंपल एनालिसिस शेयर करने वाला हूँ स्टॉक के बारे में। चाहो तो स्टॉक को आप रिव्यू कर सकते हो, स्टडी पर्पज से ऐड कर सकते हो। स्टॉक का ROCE 21% हमें देखने को मिलता है एंड दोस्तों काफ़ी बेहतरीन ROCE हमें देखने को मिलता है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयमेंट। इसका मतलब कंपनी के नंबर, प्रॉफिट और कंपनी एक नंबर अभी काम कर रही है, राइट। PENny STOCK है, ध्यान रखना, बहुत सारी कंपनी PENny STOCKS में कुछ टाइम होता है जब वो अच्छा काम नहीं करती, अच्छे परफॉर्मेंस, अच्छे नंबर शो नहीं करती, अच्छे ग्रोथ शो नहीं करती है, लेकिन अभी कंपनी का सब कुछ ओके चल रहा है, मतलब बहुत बढ़िया चल रहा है और उसके बावजूद स्टॉक का प्राइस अभी ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो क्या हमें यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी दिख रही है? हाँ दोस्तों, बहुत अच्छी बात आपने सुनी, यहाँ पर आपको एक अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है, मतलब मुझे नज़र आ रही है तो आपको भी आ रही होगी। अब क्यों आ रही है उसका अगर आपको लॉजिकल आंसर जानना है तो अंत तक आप वीडियो को देख सकते हो। अगर आप चाहो तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, राइट। और थोड़ा एक और लॉजिकल तरीका बता दूं, ये स्टॉक में Pledge holding प्रमोटर्स की नाक के बराबर है। अब प्लेज और अनप्लेज से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। I know बहुत लोग बोल सोचते होंगे कि यार ये क्या बोलता रहता है, बट Pledge holding अगर किसी स्टॉक में है तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। बट हाँ, एक चीज़ बहुत क्लियर समझो, अगर penny stock बिलो 10 RUPEE या 5 RUPEE है, अगर वो Pledge holding नहीं है, मतलब प्लेज उसके शेयर्स प्लेज हो रखे हैं और वो प्लेज है, अनप्लेज है मतलब, तो भाई वो जो पॉइंट आपको एक डबल कंफर्मेशन देता है। क्योंकि देखो PENny STOCK में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो देखो PENny STOCK में इन्वेस्टमेंट करने के बहुत सारे तरीके हैं। बहुत लोग आपको बोलेंगे मैंने तो इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को पढ़ा है, मैं तो फ्यूचर से आया हूँ और मुझे लगता है 20 साल के बाद ये कंपनी अच्छा करेगी। भाई ये सब चीज़ें ज्ञानी बातें हैं, ठीक है। कोई भी व्यक्ति मुझे नहीं लगता है कि वो फ्यूचर बिजनेस को देख के पैसा इन्वेस्ट कर रहा है, मुझे नहीं लगता भाई, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपको लग रहा है कि अभी 2 रुपये का शेयर है, इसका फ्यूचर का बिजनेस मॉडल बहुत तगड़ा होने वाला है, और आप शायद ये नहीं देख रहे हो कि इस बार अभी कंपनी ने आपको लॉस दिया है, प्रमोटर्स की होल्डिंग मात्र 15-20% है, तो आप ये सोच रहे हो कि 20 साल के बाद वो बिजनेस अच्छा चलेगा, इलॉजिक है। मुझे लगता है जो बड़े प्लेयर्स इन्वेस्ट करते हैं वो सिर्फ चार्ट को देख के इन्वेस्ट करते हैं, उनको सिर्फ अपना क्या पता है, उसको अपना सिर्फ लॉस पता है, उनको अपना सिर्फ रिस्क पता है। They work on their risk. ये मेरी गणित कहती है कि वो सिर्फ अपने रिस्क के ऊपर काम करते हैं, बाकी वो नहीं देखते बिजनेस मॉडल चलेगा नहीं चलेगा, क्योंकि किसी को नहीं पता भाई बीस साल के बाद कौन सा बिजनेस चलेगा, फ्यूचर से होना आया कोई व्यक्ति, वो सिर्फ टेक्निकल्स को फॉलो करता है, ये मेरा अनुमान कहता है। हाँ, बाद में इंटरव्यू में तुम्हें कुछ भी बोले कि भैया हमने ये करा वो करा, लेकिन मुझे लगता है पर्सनली कि they also you know read technicals, वहीं सब कुछ छुपा हुआ है। और कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आप टेक्निकल्स को रीड करोगे तो वहाँ पर आपको एक एज मिलती है, उसको बोलते हैं क्या, स्टॉप लॉस डिफाइन करना, स्टॉप लॉस अपने हिसाब से तय करना। और ये चीज़ अगर आप इन्वेस्टमेंट में करोगे तो बिलीव मी आपका जो लॉस है ना बहुत नॉमिनल सा हो जाएगा and reward could be much higher, right. ये होता है, आप अगर एक रुपये का एसएल लगा रहे हो, रिवॉर्ड आपका दस का है, तो आप खुद कैलकुलेट कर लो, आपका जो हज़ार रुपये वो दस हज़ार रुपये हो गया, ठीक है, आपका वन लाख रुपये टेन, टेन लाख हो गया, आपका वन करोड़ रुपये टेन करोड़ हो गया। तो उस व्यक्ति ने अपना रिस्क डिफाइन कर लिया कि भाई मैं सिर्फ स्टॉक में हज़ार रुपये या एक लाख या एक करोड़ का लॉस दूंगा, और उसके बिहाफ में वो दस करोड़ दस गुना रिटर्न की एक्सेप्ट, एक्सपेक्टेशन कर रहा है, और जो आ जाती है मार्केट में अगर आपने अच्छे तरीके से रिसर्च कर रखी हो। तो ये बेसिक्स है, तो डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा आपकी स्टडी में और इम्प्रूव करने में, मतलब कि टेक्निकल्स और फंडामेंटल एनालिसिस को मिला के कैसे काम किया जाता है, ठीक है। तो अगर बातें समझ आती है तो लाइक करें, ऊपर से निकलती है बातें तो शेयर कर देना, कमेंट पक्का दर्ज करवाना, ठीक है। कमेंट करोगे तो डेफिनेटली मैं वीडियो बना के हेल्प कर दूंगा कि अगर बातें ऊपर से निकल रही है, राइट। तो स्टॉक के नाम की तरफ आपको लेके चलते हैं। तो जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, स्टॉक का नाम K K Fincorp लिमिटेड है और ये स्टॉक बीएसई का penny stock है। एंड दोस्तों बहुत लोग नीचे अब क्वेश्चन ये भी करते हैं, सर बीएसई के penny stock पे दम वम तो कुछ होता नहीं है। तो भाई आपको अपडेट कर देना चाहता हूँ, अभी एक वीडियो अपलोड होगा आठ या नौ बजे करीब होगा, उसको देखना, ठीक है। जो बड़े बड़े इन्वेस्टर होते हैं ना, वो भी बीएसई के स्टॉक्स पे इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं, क्योंकि देखो समझदारी उसी में है ना, आप उसमें पैसा डालो जो अभी जीरो है, कूड़ा है, ठीक है, क्या पता वो जीरो या कूड़ा आपको लास्ट में एक अच्छा रिटर्न देके चले जाए। और अगर आप हाथी में इन्वेस्ट करोगे टॉप फिफ्टी स्टॉक्स ऑफ निफ्टी, तो डेफिनेटली वहाँ पर भी आपको पता है कि कुछ ना कुछ जीरो होने वाले हैं, मतलब ten twenty percent stocks could become zero, मतलब यस बैंक बन जाएंगे, डी एच एफ एल बन जाएंगे, ऐसे एग्जाम्पल की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन मात्र दस या पाँच स्टॉक ही आपको एक रेगुलर ग्रोथ देंगे, जैसे रिलायंस हो गया, टी सी एस हो गया, H D F C bank हो गया, लेकिन वहाँ पर बड़ा रिटर्न नहीं बन सकता अगर आपकी कैपिटल लिमिटेड है। तो हमें अगर रिस्क लेना है तो we can invest in penny stocks. अब penny stocks में काम करने के तरीके है, प्रोसीजर है, तो अगर आप उस प्रोसेस को फॉलो करते हो तो मार्क my word, तीन से चार साल के अंदर तो आपको कुछ नहीं समझ आएगा कि क्या हो रहा है, ठीक है। कहने का मतलब कि आपको लगे हज़ार रुपये लगाया, हज़ार का पाँच हज़ार बन गया, ठीक है, तो आप बोलोगे यार कुछ तो कुछ भी नहीं बना, लेकिन आपको ना उस प्रोसेस में ये समझ आ जाएगा कि किस स्टॉक्स में किस पैटर्न में पैसा बनता है और मार्केट की कंडीशन क्या रहती है। बस हमें ये समझना है। जब आपने ये ज्ञान अर्जित कर लिया उसके बाद आपको सिर्फ अपनी कैपिटल को इंक्रीज करना है और सेम पैटर्न को फॉलो करना है। मतलब कि आपने पास में वही देखा सिमिलर पैटर्न कि मार्केट में 2008 में भी बिल्कुल यही हुआ था, 20 में भी यही हुआ, मार्केट में हमेशा यही हो चलता है, मतलब पैटर्न रिपीट होते हैं। तो बस आपको अपने पैटर्न के ऊपर काम करना है और अपने ऊपर काम करना है। उसके बाद आप अपनी कैपिटल जो रूल मैंने आपको बताया उसके हिसाब से आप उसको मैनेज करके इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। बस आपको अपना रिस्क को डिफाइन करना है। अपने रिस्क को डिफाइन कर लो, अपने आप को बना लो पहले कि भाई मेरा इसमें इतना रिस्क है। प्रॉफिट के बारे में मत सोचो, प्रॉफिट बहुत बड़े आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बुक वैल्यू देखो 25 के आसपास की जैसे बताया गया आपको। नीचे डेट फ्री स्टॉक है और स्टॉक मैंने बुक से काफ़ी सिस्टम में ट्रेड कर रहा है। प्रॉफिट कंपनी के आ रहे हैं तभी तो ROCE पॉजिटिव देखने को मिलता है। एक करोड़ का प्रॉफिट दिख रहा है आपको। ईयरली प्रॉफिट देखो ऑलमोस्ट डेढ़ करोड़ के ऊपर का है। बीच में प्रॉफिट मात्र लैक्स में होते थे, आज प्रॉफिट करोड़ में होने लगे। मार्केट कैप चार पाँच करोड़ का मार्केट कैप है और साथ में शेयर कैपिटल अभी इन्होंने इंक्रीज करी है दो हज़ार सोलह के आसपास। साथ में जो रिजर्व है वो कंपनी के देखो आठ करोड़ के हो चुके हैं, नेगेटिव टू पॉजिटिव रिजर्व आ चुके हैं। तो अपने आप में ये अच्छी बात है, बुरी बात है, फॉर मी एटलीस्ट गुड। पाँच करोड़ का डेट था जो अब शून्य डेट रह चुका है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखो, प्रमोटर्स की होल्डिंग 24% है, भाई काफ़ी बड़ी होल्डिंग है। पब्लिक में 75% के आसपास पैसा लगा, पैसा लगाना चाहिए। तो देखो यहाँ पर जब आप इसके अंदर क्लिक करते हो तो आपको दिखता है कि यहाँ पर कुछ बड़ा ये ग्रुप है प्राइवेट लिमिटेड जिसके पास होल्डिंग तेईस परसेंट है, इसके बाद तेरह परसेंट, इसका दस परसेंट। तो ये लोग कौन है जिनके पास दस दस परसेंट के आसपास की होल्डिंग है और जो प्रमोटर से ज़्यादा माल लिख के बैठे हुए हैं। तो there something on the stock, तभी तो उन्होंने इतना बड़ा पैसा डाला है। और देखो यहाँ पर ही देखो यहाँ पर ये तीन परसेंट से सात परसेंट हो गया, उन्होंने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है लास्ट क्वार्टर में। तो क्या कर रहे हैं लोग, तो कुछ ना कुछ तो होगा स्टॉक में, तभी वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहे हैं। और ध्यान रखना, ये जो लोग प्रमोटर्स होते हैं ना, हिडन प्रमोटर्स जिनको मैं बोलता हूँ, ये हमेशा लॉन्ग टर्म के बारे में सोचते हैं। अब बहुत लोगों के लॉन्ग टर्म होता है एक महीना, दो महीना, तीन महीना, भाई एक दो महीना नहीं होता है, कम से कम पाँच साल के बारे में सोचो। क्योंकि हर एक जो चैनल होता है ना, मतलब स्टॉक के जो एक मोमेंटम डायरेक्शन चेंज होती है, शिफ्ट होता है, जो मैंने ऑब्जर्व किया है, वो पाँच सालों के अंदर ही होता है, ठीक है। पाँच सालों के बाद ही स्टॉक का एक शिफ्ट चेंज होता है। मतलब अगर वो स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में चल रहा है ना, तो वो फिर एक पॉजिटिव मोमेंटम में तब आएगा जब तक उसको चार से पाँच साल नहीं हो जाते, क्योंकि चार से पाँच साल का पीरियड एक ऐसा पीरियड है जहाँ पर रिटेल का पैसा ना जलाया जाता है, ठीक है, उसके खून को जलाया जाता है। क्योंकि ध्यान रखना चार से पाँच साल में एफडी में भी आपका पैसा ऑलमोस्ट डबल तो हो ही जाता है। और अगर आपने स्टॉक मार्केट में डाला हुआ है, अगर वो डबल नहीं हो रहा तो आपकी बहुत बड़ी जलेगी, और जब जलेगी तो आप अपना माल सस्ते में निकालोगे, सस्ते में निकालोगे तो बड़े प्लेयर उसको बाय करेंगे, बड़े प्लेयर जब बाय करेंगे तो विद इन टू और थ्री ईयर्स वही पैसा जो आपको लॉस दे रहा था वो दस से बीस गुना हो जाता है।
ठीक है, ये एक सिंपल सी ऑब्जर्वेशन है, चेकआउट करना, अच्छे अच्छे स्टॉक्स में आपको दिखेगा। तो ये पाँच साल का ही पीरियड होता है, पाँच साल मान लो तीन या पाँच साल के बीच का, और एफडी में आरडी में ये पैसा ऑलमोस्ट डबल हो जाता है। जो मैंने अभी सुना है, मैंने बातें कभी करा नहीं है, तो आप देख लेना अगर होता नहीं होता है ना। तो ये सब चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आपको सब जल-, जलाया जाता है, वही बंदा यहाँ पर पैसा ग्रो कर सकता है जिसके पास पेशेंस है और जिसने अपने आप को जला रखा हो ऑलरेडी मार्केट में, ठीक है। क्योंकि लॉन्गर पीरियड के लिए कोई नहीं होल्ड कर सकता जब उसको लॉस हो रहा हो, ठीक है। सबसे बड़ी परीक्षा तभी होती है जब आपको लॉस हो रहा हो और तब भी आप मार्केट में बने रहे हो, ठीक है। तो समाप्त कर रहा हूँ इस वीडियो को, बाकी मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में। और ये प्राइस कहाँ बन सकता है अच्छा अपॉर्चुनिटी, वो मैंने बताया नहीं, ज़्यादा ज्ञान पेल दिया किसी को। मैंने चार्ट पैटर्न खोल दिया, टेक्निकल्स आपको सॉरी फंडामेंटल एनालिसिस समझ आ गई। अब टेक्निकल्स को थोड़ा रुझान कर लेते हैं। अभी एक रो-, एक रोटेशन में ट्रेड कर रहा है, मतलब एक रेंज में ट्रेड कर रहा है उन्नीस अठारह के आसपास। देखो स्टॉक में ट्रेडिंग बहुत कम होती थी, अब उस स्टॉक में रेगुलर ट्रेडिंग हो रही है, तो समझ जाओ कि स्टॉक में कुछ बड़ा घटना, घटना घटने वाली है। अब आता है क्वेश्चन की स्टॉप लॉस कहाँ लगाया। देखो यार मैं तो पर्सनली फॉलो करता हूँ स्टॉप लॉस, अगर आप नहीं करते तो करना स्टार्ट करो, क्योंकि लॉन्गर पीरियड के लिए टिकना है तो स्टॉप लॉस बहुत ज़रूरी है, ठीक है। देखो यहाँ पर ये स्टॉप लॉस मुझे लगता है मुझे बनता है, सात रुपये का सेल लगा लो, आठ रुपये तक स्टॉक को एक्युमुलेट करो, सात रुपये का चुपचाप एसएल लगा लो। एक बार स्टॉप लॉस हिट हो गया दोबारा एंट्री करो। अब मान के चलो कि आपने हज़ार क्वांटिटी बाय करी, तो what is your stop loss, मतलब व्हाट इज़ योर रिस्क, आपका मात्र हज़ार दो हज़ार रुपये का रिस्क है, तो इसको बोलते हैं रिस्क। आपने अपना रिस्क डिफाइन कर लिया, ये थोड़ा ना कि आपने ये देख रहे हो कि मैंने आठ हज़ार रुपये डाला, आठ हज़ार रुपये नहीं डालना, वो नहीं मत, वो मत देखो, मेरा लॉस कितना है वो देखो। तो दो हज़ार रुपये का लॉस है अगर आप सात रुपये का स्टॉप लॉस लगाते हो, अगर हज़ार क्वान्टिटी बाय करते हो, तो माथे में ये दिमाग में ये रखो बस कि मेरा हज़ार या दो हज़ार का लॉस है। जैसे हज़ार दो हज़ार का लॉस दिखाएगा पी एंड एल में एग्जिट मार देना, और दोबारा मौका मिलता है आठ नौ रुपये के प्राइस में दोबारा गेन कर लेना, बाय कर लेना, ठीक है। समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में।